जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? तो दोस्तों मेरे चैनल का मोनेटाइजेशन हो चुका है, अप्रूवल मुझे मिल गया है और YouTube Partner Program के लिए मेरा चैनल सेलेक्ट हो गया है। तो आज मैं इस video में share करने वाला हूँ मेरा experience YouTube की इस जर्नी में, जिसमें आपको सब कुछ बताने वाला हूँ कि कैसे मैंने काम किया और कितना टाइम लगा मुझे अपना जो watch time है वो कंप्लीट करने में और सब्सक्राइबर बेस कैसे कंप्लीट हुआ और सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। और इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे आप अपना watch time complete कर सकते हैं। और मोनेटाइजेशन के मामले में दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है लोगों को, उनको डर रहता है कि हमारा चैनल monetize होगा या फिर नहीं होगा और बहुत सारे लोगों के जो अप्रूवल है वो रिजेक्ट हो जाते हैं वो रिव्यू के जब अप्लाई करते हैं। लेकिन सब कुछ मैं आपको बताऊंगा ताकि आपका चैनल है वो जल्द से जल्द अप्रूव हो जाए, क्योंकि मेरा चैनल सिर्फ तीन दिनों के अंदर अप्रूवल हो चुका था, क्योंकि काफ़ी लोगों को टाइम लगता है यहाँ पे एक एक महीने का, इससे भी ज़्यादा, और उसके बाद वो अप्रूव भी नहीं हो पाता कई बार, तो उनकी सारी जो मेहनत है वो बेकार हो जाती है। तो सब कुछ मैं आज अपना experience share करने वाला हूँ आपके साथ, तो बने रहिए इस video में एंड तक ताकि आपको बहुत कुछ सीखने को मिले। अगर आप एक YouTube की जर्नी में नए आना चाहते हो या फिर नए नए हो तो, और आप काम कर रहे हो, अभी आपका चैनल monetize नहीं हुआ है, तो आज मैं आपसे experience share करने वाला हूँ ताकि आप भी उससे कुछ सीख सको और अपने चैनल को कुछ अच्छा दे सको और अपने चैनल के लिए कुछ अच्छा कर सको। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैंने जो पहली video अपने चैनल पे डाली थी वो डाली थी 25 अक्टूबर 2017 को। और यहाँ पे मेरे को ये नहीं पता था कि YouTube से मैं पैसा कमा सकता हूँ क्या, इस तरीके से आगे और भी बढ़ सकते हैं। मैं सिर्फ ये जानता था कि YouTube पे एक video अपलोड कर सकते हैं, एक प्लेटफॉर्म है, बस video अपलोड करनी होती है। मुझे कुछ भी नहीं पता था। मैंने पहली video डाली थी, उसके बारे में मेरे को ज़्यादा नॉलेज भी नहीं थी और वो video मेरी फेस कैम भी नहीं थी, मतलब मैंने पिक्चर वगैरह लगा के और उसमें मैंने वॉइस ओवर डाल दिया था फ़ोन से रिकॉर्ड करके, मुझे तो कुछ भी नहीं पता था। और उसके बाद मैंने एक दो महीने बाद फिर कोई एक video ऐसे डाल दी और कभी कभार व्हाट्सएप के मतलब जो स्टेटस video होती है वो डाल दी। उस टाइम मेरे को कुछ पता नहीं था कि कुछ भी आता है तो हम डाल देते हैं, तो बीच में मैंने कभी फिर उसको डिलीट कर दिया, ऐसे चलता रहा। तो अगर मैं वीडियोज़ की बताऊँ तो कम से कम एक साल और आठ महीने में मैंने सिर्फ सत्रह वीडियोज़ अपलोड की थी, जो कि जुलाई 2019 तक। और जुलाई 2019 से मैंने यहाँ पे रेगुलर काम करना शुरू किया, क्योंकि मुझे पता चला कि ऐसे पैसे कमा सकते हैं और कैसे सक्सेस मिलेगी। और मैंने बहुत सारी वीडियोस भी देखी जिससे कि मेरे को सीखने को मिला कि यूट्यूब पे मेरे को रेगुलर काम करना पड़ेगा और अच्छी चीज़ें देनी पड़ेंगी। तो उसके बाद मैंने रेगुलर काम किया और पूरे एक साल और छः महीने बाद यानी अब दिसंबर 2020 तक मैंने 246 वीडियोस और अपलोड कर दी, यानी टोटल दो वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड हुई है, जिसमें कि पीछे के एक साल और आठ महीने में सिर्फ सत्रह वीडियोज़ अपलोड हुई थी, जबकि नेक्स्ट एक साल और छः महीने के अंदर मैंने दो सौ छियालीस वीडियोज़ अपलोड कर दी। तो आप सोच सकते हैं एवरेज मैंने दो से तीन दिन में एक वीडियो देने की कोशिश की है। तो रेगुलरिटी मैंने कहीं ना कहीं बना के रखी ताकि अपने चैनल को मैं ग्रो कर सकूँ।
और यहाँ पे अगर मैं बताऊँ कि मैं मतलब चैनल कैसे ग्रो हुआ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे वीडियो अगर आप बहुत ज़्यादा डालते हो ज़रूरी नहीं कि इससे आपका Watch Time बढ़ जाएगा। हाँ, इससे आपको बेनिफिट होता है एक लॉन्ग टर्म में अगर देखें तो, लेकिन मेन बेनिफिट क्या होता है वो आपको मैं बता देता हूँ। देखो, बहुत सारी वीडियो डालते हो, आपको नहीं पता होता कि आपकी वीडियो कौन सी चलेगी कौन सी नहीं चलेगी, लेकिन आपको सही वीडियो डालनी ही पड़ेगी, आपको काम करते रहना पड़ेगा। अब मैंने यहाँ पे काम करता रहा, मेरे वीडियोज़ पे व्यूज़ नहीं आते थे। मेरे फ्रेंड भी बोलते थे कि यार क्या कर रहा है तू, मतलब क्यों टाइम वेस्ट कर रहा है, तेरे व्यूज़ ही नहीं आते, पाँच व्यूज़, दस व्यूज़, बीस व्यूज़ मुश्किल से आते हैं, क्या है ये सब, मतलब क्यों करता है तू ये सब। लेकिन मैंने उनकी बातों को इग्नोर किया और मैंने बोला कि एक दिन मैं सक्सेस ज़रूर होऊंगा इस चीज़ में और डेफिनेटली मेरे को व्यूज़ भी मिलेंगे, और मैं यही काम करता रहा। तो एक टाइम ऐसा हुआ कि एक पबजी की वीडियो मैंने अपलोड की थी, तो पबजी में जो प्रॉब्लम थी वो वीडियो मैंने सर्च की यूट्यूब में, मेरे को बिल्कुल भी नहीं मिली। अपने फ्रेंड से भी पूछा मैंने, उनको नहीं पता था। तो मैंने खुद से उसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश की और वो प्रॉब्लम सोल्व हो गई। उसके बाद मैंने झट से उस पर वीडियो बना के अपलोड कर दी और उसी टाइम वो मेरी वीडियो स्टार्ट होगी वायरल होना, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास वो पहुंची, क्योंकि उससे रिलेटेड कोई भी वीडियो नहीं थी यूट्यूब पे। उसके बाद मेरी वो वीडियो चली तो उससे मेरे को बहुत ज़्यादा Watch Time मिला और उसके साथ ही में चैनल की जो ग्रोथ है वो भी बढ़ने लगी। तो कुछ इस तरीके से मेरे चैनल की ग्रोथ बढ़ी। उसके बाद मैं समझ गया कि मेरे को कुछ ऐसा कंटेंट बनाना पड़ेगा जो कि या तो यूट्यूब पे है नहीं या फिर लोगों की प्रॉब्लम सोल्व कर सके, जो कि यूट्यूब पे अभी तक वीडियो किसी ने ऐसी बनाई नहीं है। तो उस तरीके की मैंने वीडियो बनाई पाँच दस, जो कि बहुत ही अलग थी, जो कि यूट्यूब पे बहुत ही कम थी, या यूट्यूब पे हैं तो वो गलत हैं, मतलब लोगों को गलत जानकारी दे रहे। तो कुछ इस तरह की वीडियो मैंने बनाई ताकि उन गलत वीडियो को इग्नोर करके मेरी वीडियो जो कि सही होगी वो देखें लोग। तो इस वजह से मेरा चैनल वो और ज़्यादा ग्रो हुआ, उससे मेरा Watch Time बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ। ओवरऑल मेरे चैनल का मोनेटाइजेशन हो गया। उसके बाद जब Watch Time complete हुआ उसके बाद मैंने अप्लाई कर दिया। तो 26 दिसंबर 2020 को मेरे चैनल का Watch Time complete हो गया, जो कि चार हज़ार घंटे। उसके बाद मैंने उसके लिए अप्लाई कर दिया और ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को मेरा जो चैनल है वो मोनेटाइजेशन के लिए अप्रूव हो गया। तो यानी सिर्फ तीन दिन के अंदर चैनल अप्रूव हो गया। अब अप्रूवल में दोस्तों आपको पता है बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, यहाँ पे कुछ कंडीशन होती है, यूट्यूब के जो भी बंदे होते हैं वो चेक करते हैं कि किस तरीके से आपका चैनल होना चाहिए क्या है। तो वो सब चीज़ें उस हिसाब से मैंने काम रखा, अपना थंबनेल अच्छा बनाया, मैंने कोई क्लिक बेट की वीडियो नहीं बनाई और मैंने खुद की वीडियो बनाई। यहाँ पे कोई मतलब कॉपीराइट की मैंने कोई भी वीडियो ऐसी मैंने अपने चैनल पे रखी नहीं जिसमें कि कॉपीराइट क्लेम मुझे मिले, क्योंकि दोस्तों मुझे इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं चाहिए जब तक कि चैनल monetize नहीं हो जाता। तो मैंने यहाँ पे कोई सॉन्ग म्यूजिक भी बैकग्राउंड में यूज़ नहीं किया, नॉन कॉपीराइट जो म्यूजिक थे वही मैंने यूज़ किए। तो कुछ इस तरीके से मैंने काम किया। बाकी थंबनेल, टाइटल, टैग ये सब मैंने चीज़ें सीखी यूट्यूब से वीडियो देख के, और वो भी मैंने बेस्ट टू बेस्ट देने की कोशिश की। तो कुछ इस तरीके से धीरे धीरे मेरे चैनल की ग्रोथ भी हुई और उसके बाद मेरे चैनल का मोनेटाइजेशन भी हो गया। तो मोनेटाइजेशन बहुत ही ईजिली हो गया मेरे चैनल का और कोई दिक्कत नहीं हुई मेरे को एक बिल्कुल भी। लेकिन स्टार्टिंग में मुझे लगता था कि पता नहीं क्या रहेगा, मेरे चैनल का मोनेटाइजेशन होगा या फिर नहीं होगा।
अगर नहीं हुआ तो यार क्या होगा, मेरा तो सारा टाइम बर्बाद हो जाएगा जो कि मैंने इतना टाइम दिया है। क्योंकि लगभग देखे जाए तो कहीं ना कहीं मैंने तीन से चार साल बर्बाद कर दिए। बर्बाद तो नहीं कहूँगा, मतलब इसमें मैंने दिए हैं तीन से चार साल, जिसमें कि लगभग डेढ़ साल मैंने रेगुलर रखा है काम, साइड बाय साइड काम करता रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं इसको मैंने टाइम दिया है, तो वो भी वेस्ट हो जाता अगर सही से मोनेटाइजेशन ना हो पाता, पता नहीं मतलब चैनल पे अगर कुछ भी क्लेम वगैरह हो जाता तो। तो मैंने यहाँ पे सही से काम किया और उसका आज मेरे को फ़ायदा भी मिल रहा है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि क्लिक बेट वीडियो ना बनाओ और कोशिश करो ऐसी वीडियो बनाने की जो कि या तो यूट्यूब पे नहीं हो, या फिर आप कुछ ऐसी मतलब वीडियो बना के लेके आओ जो यूट्यूब पहले है लेकिन वो गलत है, मतलब लोग उनको गलत जानकारी दे रहे हो, मतलब क्लिक बेट कर रहे हैं, लेकिन आप अगर उसका सही से सोल्यूशन दोगे तो डेफिनेटली आपकी वीडियो चलेगी, लोग आपकी वीडियो देखेंगे, क्योंकि लोग सॉल्यूशन के लिए आते हैं तो उनको सॉल्यूशन मिलना चाहिए। अगर आप ऐसा काम करते हो डेफिनेटली ऐसा हो सकता है। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग आप में से Watch Time complete करने के लिए मतलब कुछ ना कुछ तिगड़म लगाते हैं कि मैं कैसे अपना Watch Time जल्द से जल्द कंप्लीट करूँ, चार हज़ार घंटे कैसे कंप्लीट करूँ। तो मैं आपको बता देता हूँ कि आप चार हज़ार घंटे पूरे कर लोगे, उसके बाद मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर दोगे, ठीक है, आपका अप्रूवल भी हो जाएगा, लेकिन उससे आपको ज़्यादा बेनिफिट नहीं होने वाला, क्योंकि भाई जब तक हंड्रेड डॉलर आपके अकाउंट में कंप्लीट नहीं होंगे तब तक आपके बैंक में तो वो ट्रांसफ़र होने ही नहीं है। तो वो डिपेंड करता है आपके व्यूज़ किस हिसाब से आ रहे हैं। अगर डेली आपके बहुत ज़्यादा व्यूज़ आएंगे तभी आपको फ़ायदा मिलने वाला है उसका, तभी आपको मंथली आपकी इनकम हो सकती है। अदरवाइज आपके व्यूज़ नहीं है, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार व्यूज़ आ रहे हैं तो आपको मंथली तो इनकम होने वाली नहीं है। फिर चार हज़ार घंटे जल्द से जल्द पूरे करने की आप क्यों मतलब सोच रहे हो? पहले अपने चैनल को ग्रो करो, सब्सक्राइबर बेस को बढ़ाओ और ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस रिटेंशन आए आपके चैनल पे, ये ऐसा काम करो और वीडियो आप अपलोड करते रहो रेगुलर। जैसे जैसे आपके व्यूज़ बढ़ते रहेंगे उस हिसाब से ऑटोमेटिक आपका जल्द से जल्द जो Watch Time है वो कंप्लीट हो जाएगा और फिर आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो कुछ भी गलत काम करके आप Watch Time complete करने की मत सोचो, कोई फ़ायदा नहीं है इससे। आप कर भी लोगे तो क्या फ़ायदा आपको, पैसा तो तब भी नहीं आने वाला जल्दी से, क्योंकि हंड्रेड डॉलर इतनी आसानी से कंप्लीट नहीं होते, बहुत ज़्यादा व्यूज चाहिएंगे आपको तब जाके हंड्रेड डॉलर कंप्लीट होंगे आपके। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि लगभग दो हज़ार से तीन हज़ार या कई बार पाँच हज़ार तक व्यूज़ का एक डॉलर आपको मिलता है। अगर आप दो हज़ार का भी अगर एवरेज मानते हो कि दो हज़ार व्यूज़ पे आपको एक डॉलर मिलेगा, तो आप सोच सकते हो सौ डॉलर का कितना व्यूज़ हो गया। तो आपको लग रहा अगर डेली के आपके दो हज़ार व्यूज़ भी आ रहे हैं ना, तो भी सौ दिन लगेंगे आपको सौ डॉलर कंप्लीट होने में, यानी लगभग तीन महीने में जाके आपको सौ डॉलर की पेमेंट होने वाली है। यानी कितना हो गया, सिर्फ सात से साढ़े सात हज़ार रुपये। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो, अगर आपको बहुत ज़्यादा पैसा कमाना है मोनेटाइजेशन से तो आपको पहले व्यूज़ बटोरने पड़ेंगे। अपने चैनल पे सब्सक्राइबर बेस को बढ़ाओ, लोगों को अपने चैनल पे ज़्यादा से ज़्यादा लाने की कोशिश करो, तभी आपका बेनिफिट होने वाला है। वो टाइम को आप दिमाग से ही निकाल दो, सोचो ही मत, बस वीडियोज़ आप रेगुलर डालते रहो और ऐसा कंटेंट डालो जो कि कोशिश हो कि वायरल होने के चांस हो या फिर कुछ यूनिक हो, अलग हो। बाकी आपको बिल्कुल भी नहीं पता होता कि आपका जो वीडियो आप बना रहे हो, आपका चैनल है वो वायरल होगा नहीं होगा, आपकी वायरल आपकी वीडियो होगी नहीं होगी, लोगों को कितनी पसंद आएगी। बस आपको रेगुलर काम करना, अच्छा कंटेंट देना है, अपनी वीडियोज़, अपनी जो भी साउंड क्वालिटी होती है वीडियो में उसको बेस्ट बना के रखना है।
आप ये नहीं है कि आपका जो बैकग्राउंड हो बिल्कुल बेकार हो, कोशिश करो video में बैकग्राउंड भी थोड़ा अच्छा बनाने की कोशिश करो। आपका बैकग्राउंड बेकार है तो उसको सिंपल बना लो, कोई जुगाड़ लगा लो घर का, लेकिन कुछ भी करके अच्छे देने की कोशिश करो कंटेंट, ताकि लोगों को पसंद आए। ओवरऑल आपके चैनल पे अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा उस चीज़ का। सारी चीज़ें बना लो, जो ट्विटर अकाउंट है, इंस्टाग्राम है या फिर फेसबुक है, उस पर भी अपने अकाउंट बना के रखो, उनके लिंक आप नीचे दे दो डिस्क्रिप्शन में, और लोगों को वहाँ पे भी आने की बोलो कि आप मुझे आके फॉलो करो। और इसी के साथ में आप हम मुझसे वहाँ पे कोई भी क्वेरी पूछ सकते हो मैसेज करके डायरेक्ट। इंस्टाग्राम बना लो, उस पर लोग आपसे मैसेज करके पूछ सकते हैं, तो आप उनके रिप्लाई दो और कमेंट में हो सके तो उनके रिप्लाई करो लोगों के जितने हो सके ज़्यादा से ज़्यादा। उनके साथ टच में रहोगे तो आपके लिए बेनिफिट होगा, वो आपके साथ जुड़े रहेंगे। तो ये सब चीज़ें आपको करनी पड़ेगी, तभी आपको जल्द से जल्द सक्सेस मिलेगी। और मैं अगर मेरी बताऊं तो सही में काफ़ी टाइम लग गया, लेकिन लगभग एवरेज बताऊं तो डेढ़ से दो साल लग गया यहाँ पे वो टाइम कंप्लीट होने में। लेकिन अभी चैनल की ग्रोथ अच्छी चल रही है, अब कोई मुझे दिक्कत नहीं है, अब चैनल भी मोनेटाइज हो चुका है। तो बस यही था मेरा experience, मैंने आपके साथ share किया। तो यहाँ पे रेगुलरिटी आपको काम में रखनी पड़ेगी और दिमाग से निकाल दो कि ये मुश्किल है जो भी है। हाँ, यूट्यूब पे सक्सेस होना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अगर आप रेगुलर काम करते हो, अच्छा कंटेंट देते हो तो कोई भी दिक्कत नहीं है, आप इजीली मतलब यहाँ पे सक्सेस पा सकते हो। तो ये था मेरा कुछ experience जो कि मैंने share किया आपके साथ, और कैसे यहाँ पे शुरू से लेके अब तक का मेरा जर्नी रही मैंने आपके साथ share किया। आगे भी हम मैं आपके साथ ऐसी जर्नी share करता रहूँगा, आपको experience देता रहूँगा ताकि आपको भी हेल्प मिले कि कैसे आप यूट्यूब पे काम कर सकते हैं और आपको सक्सेस मिले कैसे। और अगर आपका चैनल monetize नहीं हुआ है, किसी तरह की कोई दिक्कत आ रही है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर से दूंगा, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा ताकि आपका चैनल भी जल्द से जल्द monetize हो जाए। मैं आपका चैनल देख के भी बता दूंगा कि अगर कोई दिक्कत हुई उसमें तो कि किस तरीके से आप मतलब आपको क्या इंप्रूवमेंट उसमें करनी पड़ेगी, क्या चेंजेस करने पड़ेंगे। तो चैनल मोनेटाइजेशन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है लोगों को, लेकिन यहाँ पे पहली बार में मेरा हो गया, इस बात की मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है और आपका प्यार और सपोर्ट रहा है जिसकी वजह से कि आज मेरा चैनल भी monetize हो गया और यहाँ पे जो watch time है वो भी कंप्लीट हो गया। तो thank you आप सबका मेरे इस चैनल पे बने रहने के लिए और मेरे को इस मुकाम तक पहुंचाने के लिए। मैं आशा करता हूं कि आगे भी आप हमेशा मेरा ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे, मुझे प्यार देते रहेंगे और हमारे इस चैनल को आगे बढ़ाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे मैंने अपना experience आपके साथ share किया, कैसा लगा मुझे कमेंट करके बता देना और video अच्छी लगे लाइक शेयर कर देना और चैनल पे नए चैनल को subscribe करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे जरूर से कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली video में, तब तक के लिए have a nice day.